हाय फ्रेंड्स, मैं Ritu Nagpal. देखिए एक और जो है वेलवेट का स्वेटर लेकर आई हूँ, काफ़ी डिफरेंट तरीके से है। बाकी इसका जो है लुक देखिएगा, दिखा रही हूँ आपको कि कैसे बनेगा। ये आप दो तरीके से इसका नेक जो है यूज़ कर सकते हैं। एक नेक तो आप ये देखेंगे, अभी दिखा रही हूँ, ये काउल नेक टाइप है, और इसको जो है आप हॉल्टर नेक भी पहन सकते हैं, यानी कि ऑफ शोल्डर जो आप आजकल लड़कियां पहनती है इस तरीके से, ये आप ऑफ शोल्डर भी कर सकते हो और ऊपर भी कर सकते हैं। देखिएगा ऐसे इसका जो है लुक, और बहुत जल्दी बनता है स्वेटर क्योंकि ऑलरेडी जो है ये थोड़ी मोटी वूल है तो जल्दी तैयार हो जाती है। ये देखेंगे ऐसे इसका लुक, ये देखेंगे, देखिए इस तरीके से है। देखिए आगे स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बताया कि आप किस तरीके से इसे जो है बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे इसे हम। अब देखिए एक स्वेटर और बनाने जा रही हूँ और उसको थोड़ा सा नीचे से जो है राउंड शेप देने जा रही हूँ। तो ये वेलवेट की वूल आती है, आपको मिल जाएगी ऑनलाइन आराम से। वैसे तो लोकल मार्केट में भी आजकल मिल रही है, बट अगर आपको नहीं मिलती है तो आपको ऑनलाइन गंगा की और ओसवाल की वेलवेट वूल होती है। ये आप ये देखेंगे इस तरीके की है ये वूल, ऐसे ये मिल जाएगी आपको आराम से। अब आपने इसमें जो है सात नंबर की सिलाई से बनाना है। आप सात या फिर जो है आठ नंबर की सिलाई से इसे बनाइएगा। मैं सेवन नंबर की सिलाई यूज़ कर रही हूँ। अब देखिए सात नंबर की सिलाई से मैंने यहाँ पे सिक्सटी फोर फंदे डाले हैं। सिक्सटी फोर फंदे डालने के बाद डबल बॉर्डर बनाया है मैंने। मेरे और चैनल पे ऑलरेडी है कि आप डबल बॉर्डर किस तरीके से बना सकते हैं। हार्डली आप ये देखेंगे यहाँ पे मैंने इसमें छोटा सा बॉर्डर डाला है क्योंकि वेलवेट की है तो मैं बहुत ज़्यादा बड़ा इसे बॉर्डर नहीं डाल रही हूँ, और एक शेप देनी है मुझे नीचे से। तो यहाँ पे जो है मैंने ये देखेंगे आप डेढ़ इंच का बॉर्डर जो है वन पॉइंट फाइव इंच का बॉर्डर बनाया है। अब इसमें मैंने जो है राउंड शेप नीचे से देनी है। वो राउंड शेप किस तरीके से दूंगी यहाँ पे देख लीजिएगा। सिक्सटी फोर फंदे हैं, सिक्सटी फोर फंदों में से मुझे सेंटर के जो है दस फंदे चाहिए। तो सेंटर के दस निकाले सिक्सटी फोर में से तो फिफ्टी फोर बचते हैं। तो फिफ्टी फोर का आधा इधर जाएगा आधा इधर, यानी कि ट्वेंटी सेवन यहाँ ट्वेंटी सेवन यहाँ। अब देखिएगा पहले क्या है, सत्ताईस फंदे पहले सीधे बनाऊंगी। ये देखिएगा सत्ताईस फंदे ये बनाए। अब जो सेंटर के हमने दस है वो मैं पहले बनाऊंगी। तो यहाँ से यहाँ से शुरू करना है टेन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, और यहीं पे मैंने पलट लेना है। तो इस साइड पे आपके ट्वेंटी सेवन फंदे होंगे। अब यहाँ पे पलटा है तो रैप टर्न किया है तो रैप भी करूँगी उसे, क्योंकि हम उसे दूसरे के साथ बुनने के लिए रैप करते हैं। तो ये धागा यहाँ पे रखूंगी, ध्यान से देखिएगा, जो दो लाइनें बता रही हूँ आपको फिर करते हुए जाना है। ये धागा यहाँ रखा, ऐसे लिया तो धागा देखिए यहाँ है, तो आपने इसे उल्टा बनाया तो यहाँ पे आपका ये रैप हो गया। देखेंगे आप ये एक फंदा, तो इसे यही रहेंगे, अगले बताऊंगी कि रैप को हम किस तरीके से करते हैं। अब यहाँ से एक बनाया, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, ये दस फंदे हो गए। पलट लीजिए यहीं पे ऐसे करके। अब यहाँ पे सत्ताईस है, यहाँ पे सत्ताईस है, सेंटर में हमारे दस है। अब इसे भी रैप करना है तो धागा आप यहाँ रहने देंगे और सीधा बनाएंगे। ये देखिए ये इसे बनाया तो ये देखेंगे आप यहाँ पे ये रैप हो गया। ये देखिए इसके साथ ये हो गया आपका पहला फंदा, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस। देखिए दस फंदे बनाए। अब ये जो हमने रैप किया था वो फंदा है। अब हमें यहाँ से रैप और साथ वाले फंदे को दो का एक करना है ऐसे। ध्यान से देखिएगा, ये किया आपने। अब फिर से तीन फंदे, एक ये बन गया, दस के बाद एक ये बना और तीन फंदे और, यानी कि चार चार फंदे हम दोनों तरफ से लेते हुए जाएंगे। देखिए दो तीन चार, ये लिया, पलट लिया फिर से आपने यहाँ पे। फिर रैप करना है तो धागा पीछे की तरफ यहाँ की तरफ रहेगा, ऐसे रहेगा, देखिएगा इस तरीके से, और इसे उल्टा बनाएंगे ये। फिर अब चौदह फंदे होंगे आपके, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। ये देखिए चौदह बनाया। अब ये फंदा हमारा रैप किया हुआ है तो इसे और इसको किस तरीके से बनाएंगे, धागा यही है आपका, बैक साइड से लीजिएगा ऐसे, और इन दोनों को आपने दो का एक करना है ऐसे। वो इसलिए करते हैं क्योंकि ये रैप वाला फंदा है, ये इस तरीके से होगा। देखेंगे ये ये किया आपने। अब तीन फंदे और, एक फंदा ये बना, तीन और, दो तीन चार, यानी कि चार चार फंदे दोनों तरफ से लेना है। उस चार में से एक फंदे को रैप वाले के साथ आपने जोड़ना है। पलट लीजिए, फिर से धागा यहाँ देखेंगे ये सीधे तरफ है, ये डाला आपने ऐसे किए, निकाला, ये रैप हो गया आपका। अब जहां तक आपका रैप है वहां तक आपने सीधे जाना है। हम दोनों तरफ से चार चार फंदे जो है लेते हुए जा रहे हैं। ये देखिए आगे फिर से ये बनाया, ये रैप वाला है, ये नजर आ जाएगा आपको, ये रैप है। इसको और इसको इकट्ठा आपने दो का एक करना है, तो एक फंदा हो गया, फिर दो तीन चार, ये देख अब पलट लीजिएगा यहीं पे, और फिर वही रैप करना है। तो धागा यहाँ रहेगा ऐसे इस तरीके से। अब ये रैप तक पूरा आपने ऐसे बनाना है। अब यही चीज़ आपको फ़िलहाल करते हुए जानी है जब तक सेंटर में आपके पास चौंतीस फंदे हो जाते हैं, तब तक आपको दोनों तरफ से चार चार फंदे इसी तरीके से लेते हुए जाना है। ये देखिए आ गया, ये जस्ट नज़र आ जाता है आपका कि ये रैप क्या हुआ है। ये और ये उल्टे में यहाँ की तरफ से करना है ऐसे, दो का एक, तो एक फंदा हो गया, दो तीन चार, फिर पलट लेंगे। तो देखिए आप यहाँ पे आप ये देखेंगे इस तरीके से ये नीचे की तरफ आता हुआ जाएगा, यानी कि राउंड शेप आ रही है। तो यही चीज़ आप फिलहाल करते हुए जाएगा जब तक सेंटर में हमारे पास चौंतीस फंदे हो जाते हैं तब तक हम चार चार बार करेंगे, उसके बाद फिर हम तीन तीन बार करेंगे। तो पहले हम फिलहाल तब तक करते हैं जब तक सेंटर में हमारे पास चौंतीस फंदे हो जाएंगे। और रैप करना भूलिएगा मत, इसी तरीके से जैसे बताया है ये ऐसे कीजिएगा, ऐसे और इस तरीके से। तो ये जब भी हम शॉर्ट रोज करते हैं तो हम रैप ज़रूर करते हैं ताकि यहाँ पे जाली ना पड़े, इसलिए रैप करते हैं। अब यही रैप तक आपने पूरा जाना है, फिर रैप को और दूसरे फंदे को दो का एक करना है ताकि हमारा फंदा ना बढ़े। ये देखिएगा ये रैप वाला आ गया, इसके साथ वाला फंदा ऐसे, दो का एक, दो, तीन, चार, चार फंदे लिए, फिर से पलट लिया। अगेन यहाँ रैप करना है, धागा यहाँ की तरफ रखा आपने, उल्टी तरफ से जो रैप करना होता है यहाँ की तरफ रखा, ऐसे डाला और इस तरीके से बनाया। तो ये देखेंगे आप ये जो है ऐसे रैप हो गया आपका। एंड then पूरी लाइन, पूरे फंदे जो है रैप तक उल्टे जाएंगे। ये देखिएगा ये रैप बेसिकली नज़र अपने आप आ जाता है। ये क्लिक करेंगे तो ये रैप आपका ये नज़र आ गया। ये उल्टे साइड में इस तरीके से कीजिएगा हमेशा ऐसे। ये तो रैप एंड टर्न इसी को हम बोलते हैं। जब भी हम शॉर्ट रोज करते हैं तो हम इस तरीके से ये रैप एंड टर्न जो है करते हुए जाते हैं ताकि हमारा जो है यहाँ पे छेद ना पड़े, इसलिए करते हैं। तो देखिए, और दो का एक इसलिए करते हैं क्योंकि फंदा बढ़े ना। तो धागा यहाँ रखा और ऐसे। अब फिलहाल चौंतीस फंदों तक आपने सेंटर में चौंतीस फंदे हो जाए, इसी तरीके से दोनों तरफ से करते हुए जाना है।
अब ये देखिए यहाँ पर मेरे पास चौंतीस फंदे पूरे हो गए हैं सेंटर में। तो अब यहाँ से मैं सिर्फ तीन तीन फंदे लूँगी, पहले चार ले रही थी अब तीन लूँगी। तो उल्टे में आपने इस तरीके से दो का एक करना है जैसे कर रहे थे ऐसे। ये एक फंदा हो गया, दो और ये तीन, पलट लेंगे। अब तीन तीन फंदे जब तक हमारे पास सारे फंदे खत्म नहीं हो जाते तो दोनों तरफ से हम तीन तीन फंदे लेते हुए जाएंगे। करेंगे वही क्राइटेरिया वही रहेगा, उसी तरीके से रैप भी और उसी तरीके से टर्न भी, लेकिन अब हम तीन तीन फंदे लेंगे, पहले हम चार चार फंदे ले रहे थे। देखिएगा अभी ये लाइन दिखा देती हूँ आपको। फिर आपने लास्ट तक जितने, जब तक हमारे सारे दोनों तरफ से फंदे खत्म नहीं हो जाते तब तक हमें इसी तरीके से तीन तीन फंदे लेते हुए जाने हैं। ये देखिएगा यहाँ पे आ गए, ये रैप का है आपका ये और ये। अब तीन फंदे लेने हैं, तो इन दो को जब आपने दो का एक किया तो पहला फंदा ये हो गया, दूसरा और ये तीसरा। ये देखें अब यहीं पे पलट लेंगे, पहले हम चार कर रहे थे। तो अब फिलहाल जब तक ये सारे फंदे आपके पास खत्म हो जाते हैं दोनों तरफ से, तब तक हम इसी तरीके से इसे करते हुए जो है जाएंगे। ये देखिएगा इस तरीके से थोड़ा सा आपको दिखा रही हूँ, देखेंगे आप ये शेप ऐसे आई है। देखेंगे अभी जब तक आप सारे करेंगे तो ये शेप यहाँ ऐसे राउंड जो है बन जाएगी। तो इस तरीके से अब ये आपने तीन तीन फंदे दोनों तरफ लेते हुए जाने हैं ताकि ये सारे फंदे खत्म हो जाए, तो इसकी शेप जो है राउंड आ जाएगी। उसके बाद मैं इसे नॉर्मल एक सीधा एक उल्टा बना रही हूँ, उसमें मैं कोई डिज़ाइन नहीं डाल रही हूँ, जस्ट वेलवेट की है तो इसीलिए नॉर्मल इसे बना रही हूँ। तो चलिए पहले इसे ख़त्म कर देते हैं। जो दोनों तरफ के फंदे हैं वो तीन तीन फंदे लेते हुए जैसे बताया wrap and turn short rows में उसी तरीके से करते हुए जाएंगे। तो ये देखिएगा इस तरीके से दोनों तरफ से फंदे खत्म हो गए ऐसे। तो इसका आर्क आप देखेंगे, मैं हाफ करके आपको दिखाती हूँ कि ऐसे आर्क इसका आया है। तो ये आर्क जो है आप किसी पे भी डाल सकते हैं, किसी भी स्वेटर पे, किसी भी उस पे अपना डाल सकते हैं। इसे हाफ करके आपको दिखा देती हूँ। बाकी जैसा भी होगा आपका जो डिज़ाइन होगा, प्लेन होगा, वो आप अपने हिसाब से इसमें एडजस्ट करते हुए जाएंगे। देखिएगा ये दिखा रही हूँ आपको, ये देखिएगा इस तरीके से इसका जो है आर्क आया है, आप देखेंगे गोलाई आई है, ये नीचे की तरफ आया है और ये पोर्शन ऐसे ऊपर हो जाएगा, ये देखें। तो इस तरीके से इसका आर्क जो है आप बना सकते हैं। तो देखिए अब जो ये आपका बन गया इस तरीके से राउंड शेप। अब आपने जस्ट एक लाइन सीधी एक लाइन उल्टी करते हुए जाना है। तो इसको थोड़ा सा आपको बता दूं, ये वेलवेट की वूल है तो हाथ को बिल्कुल ढंग से रखिएगा, अगर आपने ढीला छोड़ दिया तो आपको जो है ये छेद छेद से बीच में आ जाएंगे। अभी देखेंगे आप कहीं से भी आपको छेद नजर नहीं आ रहा है, तो इसका हाथ प्रॉपर होना चाहिए और सिलाई भी प्रॉपर होनी चाहिए। तो अब आपने क्या करना है, इसे ऊपर आर्म होल तक ऐसे ही एक लाइन सीधी एक लाइन उल्टी बनाते हुए जाना है। क्योंकि वेलवेट की वूल है तो इसमें मैं डिज़ाइन इसलिए नहीं डाल रही हूँ कि मुझे इसमें बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है कि कोई डिज़ाइन डालूँ, ये प्लेन ही ज़्यादातर अच्छे लगते हैं। तो अब आप इस तरीके से करते हुए जाएंगे।
अब ये देखिएगा, ये जो है मैंने सत्रह इंच लंबा बना लिया है। आप अपने अपने बच्चे के हिसाब से करेंगे कि जितना बच्चे की लेंथ होगी उस हिसाब से करेंगे। मैंने सेवनटीन इंचेस बनाए हैं और ऊपर जहाँ तक मैं समझती हूँ नौ या दस इंच तो मैं बनाऊंगी ही। यहाँ पे मुझे आर्म होल की कटिंग करनी है। अब इस पे जो मैं आर्म होल की कटिंग कर रही हूँ वो मैं करूँगी चार, तीन और एक करके। तो देखिए कटिंग तो नॉर्मल ही ऐसे करेंगे हम जैसे हम करते आए हैं। ये किया आपने ऐसे, एक, दो, तीन, चार, ये चार फंदे आपने ऐसे बंद किए। अब यहाँ पूरी लाइन जाएगी, फिर उल्टी साइड में चार करेंगे, फिर तीन करेंगे और फिर एक करेंगे। यानी ये देखिएगा, ये किया, पलट के यहाँ से भी आपने चार फंदे बंद करने हैं। एक, दो, तीन और ये चार। ये देखिए, अब इसी तरीके से तीन करेंगे यहाँ पहुँच के, फिर एक। ये देखिएगा, अब ये फ्रंट साइड जो है इस तरीके से बनाया है। ये देख दिखाऊं आपको, जो मैंने बताया आपको चार तीन एक, उसके बाद एक एक करती गई हूँ। अब ये नाइन इंचेस जो है लॉन्ग हो गया है, आप ये देखेंगे। और यहाँ पे मेरे पास चौबीस फंदे बचे हैं। तो फ्रंट एंड बैक तो आप ये देखेंगे मैंने इसी तरीके से सेम किया है, ऐसे फ्रंट एंड बैक को मैंने सेम किया है, जिस तरीके से बताया वैसे कटिंग करी। उसके बाद एक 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 आठ। अब देखिए बाजू इसकी बता देती हूँ। बाजू में जो है मैंने यहाँ पे चौंतीस फंदे डाले हैं। चौंतीस फंदे डालने के बाद जिस तरीके से हम बाजू बनाते हैं, हर पांचवी लाइन में एक एक फंदा दोनों साइड से बढ़ाती हुई गई हूँ। और यहाँ पे मैंने कटिंग से जो आर्म होल की कटिंग है वहाँ पे चौवन फंदे किए हैं। अब इसकी लंबाई आपको बता देती हूँ कि कितनी की है मैंने। आप ये देखेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक जो इसकी लंबाई की है वो बाईस इंच लंबी है। अब बाईस इंच लंबी करने के बाद जिस तरीके से मैंने फ्रंट की कटिंग की है एग्जैक्टली सेम मैंने बाजू की कटिंग भी की है दोनों बाजुओं की। और यहाँ पे पंद्रह फंदे मेरे रहते हैं। तो दोनों बाजू आप ये देखेंगे इस तरीके से बना लिए। अब फ्रंट बैक और दोनों बाजू हो गई। बाजुओं में पंद्रह पंद्रह फंदे हैं और फ्रंट एंड बैक में मेरे चौबीस चौबीस है। अब मैं किस तरीके से इसे करूँगी ये मैं आपको दिखा रही हूँ। सर्कुलर नीडल ले रही हूँ अब मैं, क्योंकि अब मैं इकट्ठे बनाऊंगी। थोड़ा सा जो नेक है इसका काउल टाइप का नेक बनाना है मुझे, तो मैं देखेंगे आप ये छः नंबर की सिलाई ले रही हूँ, अस्सी सेंटीमीटर है, तो राउंड नीडल ले रही हूँ बेसिकली। आपके पास नहीं होगी तो आप जो है गले बुनने की सिलाई से कर सकते हैं। अब यहाँ से मैं इसे जिस तरीके से ले रहे थे वैसे लेना शुरू करूँगी जैसे बना रहे थे। अब ये फ्रंट पार्ट है हमारा, तो फ्रंट पहले इसमें बनाऊंगी मैं इस तरीके से।
देखिए ये बनाया आपने। अब आपने इसका बाजू लेना है, पंद्रह फंदे जो बाजू के हैं वो लेंगे हम ऐसे। ये देखिए बाजू के हो गए। अब फिर से लूँगी बैक पार्ट जो है इसका, वो जो चौबीस फंदे बैक पार्ट के है वो, और फिर से आप लेंगे बाजू का पार्ट। ये देखिए इस तरीके से लिया है अभी आपने। अब मेरे पास जो है यहाँ पे अठहत्तर फंदे हैं इस तरीके से। अब इसे राउंड राउंड ऐसे बनाएंगे हम बेसिकली इस तरीके से, लेकिन मेरे पास इस समय अठहत्तर फंदे हैं तो मैं इसमें जो है कम से कम अट्ठानवे फंदे करूंगी क्योंकि थोड़ा सा खुला चाहिए। तो बीस फंदे मुझे इसमें बढ़ाने हैं, तो वो मैं बीच बीच में कहीं पे भी बढ़ा लूँगी। तो देखिएगा यहाँ से हम इस तरीके से राउंड बनाना शुरू करेंगे तो हम यहाँ सेंटर में पहले ऐसे लेंगे इस तरीके से, इसे लेंगे आप। अब यहाँ से हमने इसे राउंड बनाना है इस तरीके से। ये देखिएगा ऐसे लेकर आप इसे इस तरीके से राउंड बनाएंगे ऐसे। ये बंद हो गया आपका। अब राउंड राउंड बनाते जाना। पहले एक लाइन करूंगी जिसमें जो है मैं बढ़ाऊंगी और उसके बाद एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर बनाएंगे या सीधे सीधे का बनाएंगे, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो देखेंगे आप इस तरीके से बनाएंगे और यहीं पे मैं एक का दो कर दूंगी, फिर एक दो, बीच बीच में आप अपने हिसाब से बढ़ाइएगा, तीन। अब ये देखिए मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है तो यहाँ पे मैं इस तरीके से एक मार्कर लगा दूंगी। ये कर लिया। अब चाहे तो आप इसे सीधा सीधा बनाइए या फिर एक सीधा एक उल्टा बनाइए या इसी तरीके से बनाइए, वो आपकी अपनी अपनी मर्जी है इसके गले के लिए। तो देखेंगे ये यहाँ से हमारा जो है स्टार्टिंग पॉइंट शुरू है। तो अब आप चाहे इसे राउंड राउंड बनाते जाइए, नब्बे फंदे कर दिए हैं, आप अपने अपने गले के हिसाब से, जिसके अब थोड़ा बड़ा हो कम हो उस हिसाब से इसका फंदे बढ़ा और घटा सकते हैं। अब एक सीधा एक उल्टा या सीधा सीधा या इसी तरीके से बनाते हुए भी आप जा सकते हैं।
ये देखिएगा, अब ये जो है मैंने कम से कम जहाँ तक मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये वैसे तो आप अपने अपने बच्चे के गले के हिसाब से रखेंगे जैसे भी आपको लगेगा। ये मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक आप ये देखेंगे आठ इंच लंबा बना दिया है। अब ये इसकी लंबाई जो है आप अपने अपने बच्चों के हिसाब से रखेंगे। देखेंगे ये मैंने फोल्ड करके देखा तो मुझे लग रहा है ये सही है, ऐसे ये देखिएगा बिल्कुल फिट है। अब मैं इसे जो है आपने जस्ट बंद कर देना है और साइड्स सिलने, बेसिकली रेगुलर कट बनाया है तो उस हिसाब से आप इसके साइड सिलेंगे। अब बंद करने का तरीका भी एक सीधा एक उल्टे में ही बंद करेंगे। तो देखिए यहाँ से ही शुरू करते हैं। ये है, अब जो जैसा दिखेगा, यानी कि अगर एक उल्टा दिख रहा है तो आपने उल्टा करना है उसे, और सीधा दिख रहा है तो सीधा करेंगे। अब ये हमारा यहाँ है, ये वाला, ये देखिए बनाया आपने, और बैक से इसे ऐसे इसके ऊपर डाल दीजिएगा। ये किया, फिर सीधा दिख रहा है, सीधा बनाएंगे, बैक से उस पर डालेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, ये उल्टा दिख रहा है, उल्टा बनाएंगे ऐसे। और अगर आपने ढीला ढीला भी बंद करना है, वैसे तो यही ढीला बंद हो जाता है, बट अगर आपने उससे भी ज़्यादा ढीला बंद करना है तो धागा यही रहने देंगे, इसे सीधा बनाएंगे यानी कि जाली डालेंगे, और फिर आप इन दोनों को इनके ऊपर से डाल देंगे तो वो भी जो है आपका ढीला ढीला बंद हो जाता है ऐसे। देखिए ये किया आपने, ये बनाया। अब ये जो दोनों है ये आपने इसके ऊपर से फंदे के ऊपर से डाल देना, ये भी और ये भी इसके ऊपर से, ये देखिए। फिर आप ऐसे करेंगे, फिर आपने बनाया। ये मैं दोनों तरीके आपको बता रही हूँ, थोड़ा गला जब हम ढीला ढीला बंद करना चाहते हैं तब के लिए ये किया। अब ये भी आप इसके ऊपर से डालोगे और ये भी, ये देखिए, तो यहाँ पे आपका जो है ढीला ढीला बंद होगा। तो धागा अपनी तरफ जाली डालने के लिए ये बनाया। अब ये जाली भी आप इसके ऊपर से डालोगे और ये फंदा भी। अब ये सारे फंदे आप इसी तरीके से जो है बंद कीजिएगा। ये देखिए, ये डाला, फिर ये डाला, बहुत टाइट हाथ मत रखिएगा। ये देखेंगे आप यहाँ पे ये ढीला सा बंद हो जाएगा इस तरीके से। तो अब सारे फंदे हम ऐसे ही जो है बंद करेंगे।
देखिएगा एक बार आपको धीरे से दिखाती हूँ कि जैसे ये है, आपने धागा अपनी तरफ किया जाली डालने के लिए, इसे आपने बनाया। अब ये जो जाली है ये भी पहले आप इस फंदे के ऊपर से उतार देंगे और फिर पीछे वाला फंदा भी आप उतार देंगे ऐसे। अगेन यहाँ लिया आपने, फिर आपने ऐसे बनाया, फिर ये ऐसे लिया और फिर ये ऐसे लिया। अब सारे फंदे इसी तरीके से हम एक एक करके बंद करेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से मैंने इसे बंद कर दिया। तो आप देखेंगे जैसे हम ऐसे बंद करते हैं तो तब ये खुला रहता है, अदरवाइज़ ये यहाँ पे अगर टाइट हो जाएगा तो ये बच्चे के गले में अच्छा नहीं लगेगा जिसके लिए भी आप बना रहे हैं। तो क्योंकि ये हमें नीचे से थोड़ा खुला चाहिए। तो चलिए फिर बनाइए। देखिएगा इस तरीके से आपका बन गया। इसमें रेगलन कट भी आपका आ गया और प्लेन बनाया और नीचे से हमने इसे एक शेप भी दी है। देखेंगे बहुत ही खूबसूरत बना है। थोड़ा सा आपको दूर करके दिखा देती हूँ मैं। ये देखेंगे ये फुल है। ये जो है मीडियम साइज़ का बेसिकली मैंने बनाया है। जो भी बच्चे मीडियम साइज़ के या लेडीज़ मीडियम साइज़ की पहनती होंगी उनके लिए ये आराम से आएगा। तो देखिए ऐस इस तरीके से इसका नेक आया है। तो अब मैं फिनिशिंग वर्क कर देती हूँ और फिर आपको स्टार्टिंग में दिखाती हूँ कि किस तरीके से जो है ये जो है दिखेगा। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.